Hello dear students, welcome to smart knowledge. प्यारे बच्चों, इस वीडियो में हम शिक्षा निदेशालय की ओर से दिया गया जो अभ्यास प्रश्न पत्र है हिंदी मीडियम का, उसको डिस्कस करने वाले हैं। तो आप जो है यहाँ से क्वेश्चंस को ज़रूर बना के देखिएगा, इंपॉर्टेंट है आपके लिए क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसमें कवर किए गए हैं। सेकंड थिंग, आपको पेपर का पैटर्न पता चलेगा और थर्ड वन, आप अभी तैयारी कर चुके हो तो आपको पता चलेगा कि कौन सा क्वेश्चन आपसे नहीं बन पा रहा है, तो कौन सा आपका एरिया वीक है जहाँ पर अभी आपको फोकस करना है। क्योंकि आपका पेपर कल इवनिंग में है तो आपके पास अभी टाइम है अपने जो वीक एरिया है उनको और अच्छे से कवर करने का। ठीक है, चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। तो इसमें सबसे पहले आपको यहाँ पे ट्वेंटी क्वेश्चंस आपको एमसीक्यूज फॉर्म में देखने को मिलेंगे with assertion and reason. First question है, दो विभिन्न पदार्थों के कणों का स्वतः आपस में मिल जाना क्या कहलाता है? विसरण कहलाता है। और अगर वो जो है, जो हमारी मेम्ब्रेन होती है कोशिका झिल्ली, उससे जाके मिलते हैं तो वो परासरण कहलाता है, नहीं तो क्या कहलाएगा? विसरण कहलाता है। स्वतः है आपस में, यहाँ पे लिखा ना स्वतः, तो वो विसरण कहलाता है। नेक्स्ट देखिए, जब बीस ग्राम नमक को हज़ार एम एल पानी में घोला जाता है तो आयतन में कोई वृद्धि नहीं होती क्योंकि पानी के कणों के बीच रिक्त स्थान होता है। ये आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, किन्हें कोलाइड के रूप में किया जाता है? धुंध, बादल, रक्त, वात युक्त पेय, तो चारों ही कोलाइड के रूप में होते हैं। इसमें या तो वो आंसर सभी होना चाहिए था, बट इसमें अप्रोप्रिएट आंसर गिवन नहीं है। नेक्स्ट है, A L two O three में मौजूद आयन कौन से हैं? तो A L two O three में ए एल थ्री प्लस होता है और ओ टू माइनस होता है। एल्यूमिनियम थ्री प्लस और O two minus, A answer सही हो जाएगा। जल के अणु में हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का द्रव्यमान अनुपात क्या होता है? वन इस टू एट होता है। अगर निकाल के देखना होता है तो कैसे देखते हैं? हाइड्रोजन और ऑक्सीजन देखिए तो ये होगा टू इस टू और ये कितना है सिक्सटीन, तो ये हो जाएगा one is to eight ratio में आपका आंसर आ जाएगा ए। परमाणु के बारे में, संरचना के बारे में क्या कथन सही नहीं, कौन सा कथन सही है? तो एक अविभाज्य कण है, ये सही नहीं है क्योंकि विभाजित तो कर सकते हैं। समग्र रूप से परमाणु उदासीन है, ये ठीक है, और द्रव्यमान नाभिक में होता है, ये भी ठीक है। तो कौन सा कथन सही है? सेकंड और थर्ड सही है, तो डी आंसर हो जाएगा। जेड थर्टीन वाले किसी परमाणु में क्वेश्चन नंबर सेवन है, एक्स में संयोजकता इलेक्ट्रॉनों की संख्या क्या है? जेड जो है थर्टीन है, तो संयोजकता इलेक्ट्रॉन कितने हो जाएंगे? देखिए टू एट थ्री, ठीक है, तो तीन जो है हो जाएंगे। संयोजकता इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी है? आखिरी कक्ष में जितने इलेक्ट्रॉन होते हैं वो संयोजक इलेक्ट्रॉन कहलाते हैं, तो आंसर ही हो जाएगा। कोशिका में गोल्जी उपकरण किसके लिए आवश्यक है? प्रोटीन की पैकिंग के लिए आवश्यक है। गोल्जी जो है क्या होता है? पैकिंग के लिए आवश्यक होता है। नेक्स्ट है, कौन सा प्रकाश संश्लेषण कर सकता है? तो क्लोरनकाइमा कर सकता है। विराम अवस्था में दिखाना है तो ये वाला हो जाएगा। गति अवस्था में अगर एक जैसे समान गति में दिखाना होता तो ये हो जाता, नहीं तो अब आंसर ये हो जाएगा।
नेक्स्ट देखिए एक कार की गति 18 किलोमीटर प्रति घंटा है, इसे किस इसे किस प्रकार, इस प्रकार भी दर्शाया जा सकता है। तो मीटर पर सेकंड में बदलना है 18 को पाँच बटे अठारह से गुणा कर देंगे 18 से 18 गया, ठीक है, ये पाँच आंसर आ जाएगा, पाँच मीटर पर सेकंड। नेक्स्ट देखिए, एक एथलीट को आर के वृत्ताकार पथ के चारों ओर एक बार चक्कर लगाने में टी सेकंड का समय लगता है, इसका वी किस प्रकार किया जा सकता है? तो वी का फॉर्मूला होता है two pi r upon T, two pi r upon T. Next है, गति के प्रथम नियम के अनुसार कोई वस्तु तब अपनी विरामावस्था में रहेगी जब तक उस पर कोई असंतुलित बल ना लगा हो, ठीक है, संतुलित लग जाएगा तो हिलेगी नहीं, असंतुलित लगेगा तभी हिल पाएगी। अच्छा नेक्स्ट है, पृथ्वी पर एक ट्रक का द्रव्यमान 1200 किलोग्राम है, चंद्रमा पर क्या होगा बच्चों? तो द्रव्यमान तो बदल ही नहीं सकता ना। डब्ल्यू क्या होता है? W is equal to M G. अगर मास बदलेगा तो वेट बदलेगा, वेट बदल सकता है, मास कांस्टेंट रहता है, मास नहीं बदलता। तो चाँद पे जो है 1200 है, नहीं पृथ्वी पर 1200 है तो चंद्रमा पर भी कितना होगा? चंद्रमा पर भी 1200 ही होगा। आंसर कहाँ गया? आंसर ये रहा सी, ठीक है, सी आंसर हो जाएगा। अगला है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, खिलौनों को चलाने के लिए बैटरी से प्राप्त ऊर्जा उत्पन्न होती है। खिलौनों के चलाने के लिए बैटरी से प्राप्त ऊर्जा, तो कौन सी ऊर्जा है? बैटरी में कौन सी ऊर्जा होती है? रासायनिक ऊर्जा, सी आंसर हो जाएगा। लिफ्ट छठी मंजिल पर है, कौन सी उसमें कौन सी जा, क्या ज़्यादा है? तो हाइट ज़्यादा है तो स्थितिज ऊर्जा। भाई हाइट हाइट के ऊपर जो है पोटेंशियल एनर्जी डिपेंड कर रही है। स्थितिज ऊर्जा हाइट ज़्यादा तो पोटेंशियल एनर्जी ज़्यादा, एम ज़्यादा तो पोटेंशियल एनर्जी ज़्यादा, बहुत सिंपल है। सत्रह से बीस कर लेते हैं। हाइड्रोजन क्लोराइड एक द्विअंगी यौगिक है। द्विअंगी यानी दो अंग, यानी मतलब कि दो एटम है, यानी हाइड्रोजन क्लोराइड, तो बिल्कुल ठीक बात है, एक एच सी एल है, एक एच है और एक सी एल है। द्विअंगी यौगिक विभिन्न दो विभिन्न तत्वों के निर्मित सरलतम यौगिक है, बिल्कुल ठीक बात है, आंसर ये जाएगा। ये भी ठीक है, कारण भी ठीक है। जब भी कारण देखना हो ना तो इसको इसको देखो, इसमें किंतु परंतु जो है लगा के देखो, ऐसा हुआ तो क्यों हुआ, क्या आपको उस क्यों का आंसर मिल रहा है? अगर मिल रहा है तो ए आंसर, नहीं मिल रहा है वैसे ठीक है तो बी आंसर। नेक्स्ट देखिए, जाइलम और फ्लोएम में संवहन ऊतक के रूप में जाना जाता है, बिल्कुल जाना जाता है भाई, ठीक बात है। पौधों में पानी और खनिज का परिवहन जाइलम के माध्यम से होता है, तो ये भी ठीक बात है, जाइलम के माध्यम से होता है तभी तो संवहन ऊतक कहा जाता है, तो आंसर ये जाएगा। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, अभिकथन किसी वस्तु की जड़ता जड़त्व उसके द्रव्यमान पर निर्भर करती है, बिल्कुल करती है, ठीक है, क्योंकि द्रव्यमान जो है किसी वस्तु का द्रव्यमान ही उसके जड़त्व की माप है, किसी वस्तु का द्रव्यमान उसके जड़त्व की जड़त्व की माप है, ठीक है, तो इसीलिए उसके द्रव्यमान पर निर्भर वो करती है, तो इसका आंसर भी ये जाएगा। नेक्स्ट देखिए, नाइट्रोजन एक बृहत पोषक तत्व है, बृहत पोषक है, बिल्कुल बृहत पोषक है, और बृहत पोषक तत्व की आवश्यकता अधिक मात्रा में होती है, इसीलिए नाइट्रोजन की आवश्यकता अधिक मात्रा में होती है, वो बृहत है, तो इसका आंसर भी ए आ जा सकता है, ठीक है।
नेक्स्ट देखिए, आप संतृप्त घोल का पचास डिग्री पर कैसे तैयार करेंगे? तो वो पचास डिग्री पे लेके और उसको चीनी को घोलते रहो, जब बंद कर देगी तो वो संतृप्त घोल तैयार हो जाएगा। क्वेश्चन बच्चे आप देख सकते हो यहाँ से कौन से क्वेश्चन आपसे नहीं बन पा रहे हैं, कैसे नहीं बन पा रहे, तो आप इसको फोकस करके कीजिएगा। कोशिका के संबंध में विलयन की प्रकृति को अल्पप्रासरण, अतिप्रासरण, समप्रासरण, दाबी के रूप में वर्गीकृत किया जा सकता है। नेत्र में डालने वाली दवाई दवाई आई ड्रॉप जो होती है उसमें कौन सा विलयन होता है, इसकी प्रकृति कैसी होती है? तो बच्चों आई के अंदर जो डाली जाती है वो एक समपरासरण दाबी विलयन होता है, क्योंकि देखो अगर अल्पप्रासरण या अतिप्रासरण होगा तो अंदर की सेल्स जो है वो सिकुड़ सकती हैं, फूल सकती हैं, कुछ इस तरह का ऊपर नीचे हो सकता है, तो उसमें हम समपरासरण लेते हैं, यानी कोई भी इफेक्ट ना होगा। नेक्स्ट देखिए, उपास्थि एक संयोजित उत्तक है, बिल्कुल संयोजी उत्तक है, जोड़ने का काम करता है। मानव शरीर में कहाँ पाया जाता है? तो जो कान का पिन्ना है वहां पर आप लिख सकते हो पाया जाता है, जहाँ पे हड्डियां नहीं होती है ना उनमें ये जो है पाया जाता है। जब कोई कार तेज गति से तीव्र मोड़ लेती है तो किसके कारण वो हम जो है ऐसे एक तरफ गिर जाते हैं? तो जड़त्व के कारण। किसके कारण? जड़त्व के कारण। थोड़ा सा एक्सप्लेन और कर दीजिएगा, अब तो आप एक्सपर्ट हो चुके हो, कल पेपर देना है आपको, ठीक है। तो जड़त्व के कारण। कौन सी ध्वनि तरंग में उच्च आयाम है, उच्च आवृत्ति है? तो उच्च आयाम देखो ये पंद्रह दिखाया गया है, ये पाँच दिखाया गया है, तो भाई ये पंद्रह जो है क्या है यहाँ पे, ये उच्च आयाम है और यहाँ पे आवृत्ति उच्च है, क्योंकि आवृत्ति क्या होती है, एक सेकंड में कितने दोलन हुए, तो एक सेकंड में ज़्यादा दोलन तो ज़्यादा आवृत्ति, तो ये उच्च आवृत्ति है और ये उच्च आयाम है। नेक्स्ट, आजकल जैविक खेतों के उत्पादों की मांग अधिक है, तो क्योंकि जैविक खेतों के उत्पादों की मांग इसलिए अधिक है, उसके अंदर रसायन कम होते हैं, ठीक है, खाने के लिए अच्छे होते हैं, स्वास्थ्य स्वास्थ्य के लिए अच्छे हैं। अमीबा में रसधानियों के कारण कार्य बताइए। तो अमीबा में रसधानी एक तो जो है ना पानी का नियंत्रण करके रखती हैं, पानी का नियंत्रण। दूसरा क्या करती हैं, स्टोरेज, यानी चीज़ों को स्टोर करने के काम आती हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, किस कोशिकांग को रसोई घर कहा जाता है? तो प्लास्टिड को रसोई घर कहा जाता है। क्या कहा जाता है? प्लास्टिड, कोशिकांग प्लास्टिड को रसोई घर कहा जाता है, जहाँ पे फोटोसिंथेसिस होता है। उत्तकों को उनके स्थान से मिलाइएगा, तो ए एरियोलर उत्तक, एरियोलर उत्तक कहाँ पाया जाता है? त्वचा और मांसपेशियों के बीच में पाया जाता है, तो ए हो जाएगा। घनाकार एपिथेलियम वृक्कीय नली का असर, यानी बी हो जाएगा। इन सब के आपको एक एक दो दो फंक्शन जरूर याद करना है, ये हर बार पेपर में देखा जाता है। पक्ष्माभ स्तंभाकार एपिथेलियम, ये यहाँ पे सी हो जाएगा। चिकनी पेशी आपको कहाँ मिलेगी? चिकनी पेशी आमाशय की परत में मिलेगी, डी हो जाएगा। प्लाज्मा आपको रुधिर में मिलेगा, ई हो जाएगा। न्यूरॉन आपको मस्तिष्क में मिलेगा, एफ हो जाएगा। तो यहाँ से इसको कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, question number twenty nine. Sixty kilometre per hour है, मीटर पर सेकंड में बदल देना है, तो बटे सिक्सटी किलोमीटर पर आवर है तो मीटर में करना है तो पाँच बटे अठारह से भाग कर देंगे, गुणा कर देंगे, पाँच बटे अठारह से कर देंगे। अब देखिए मीटर पर सेकंड को किलोमीटर में बदलना है, जब मीटर को किलोमीटर में बदलना है तो गुणा कर देंगे अठारह बटे पाँच से। तीस किलोमीटर पर आवर को मीटर पर सेकंड में बदलना है तो पाँच बटे अठारह से, ठीक है। इनको सॉल्व कर लीजिएगा, आपका आंसर आपके सामने है। तो ये ध्यान रखना पाँच बटे अठारह से कब करना है और अठारह बटे पाँच से कब करना है। पाँच बटे अठारह से किलोमीटर को मीटर में बदलना है, आवर को सेकंड में बदलना है तो करना है, और ये उसका उल्टा हो जाएगा।
एक बस अपनी गति से तो ये देखिए यहाँ पे आप जो है वी दिया गया है, यू दिया गया है, टाइम दिया गया है, ए निकालना है तो ये वाला फॉर्मूला यहाँ पे आप लगा देंगे। नेक्स्ट है ध्वनि प्रदूषण को कम करने के लिए कुछ उपाय बताइए। तो ध्वनि प्रदूषण कम करने के उपाय वही, हमें ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाने चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा हमें जो है ये लाउड स्पीकर और ये जो हॉर्न होते हैं इनको कम से कम उपयोग में लाना चाहिए, अननेसेसरी जो आवाज़ें होती हैं उनको रोकने का प्रयास करना चाहिए। नेक्स्ट है, एक लड़के ने एक चट्टान के पास ताली बजाई, छः सेकंड में उसकी प्रतिध्वनि सुनाई दी। ठीक है भाई, तो एक ये है, एक ये है, ऐसे ये है। अब ये इसकी क्या है, दूरी है डी, जो हमें निकालनी है, दूरी क्या है, हमें वी दी दिया हुआ है और हमें टाइम दिया हुआ है, तो टाइम हमें छः सेकंड दिया है, टाइम जाने का भी और आने का भी, तो एक तरफ का टाइम हम ले लेंगे तीन सेकंड। ठीक है, तो डी निकाल लेंगे, डी डी निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, डी कैसे निकलती है, velocity into time, velocity time, तो वेलोसिटी कितनी है यहाँ पे थ्री फोर्टी सिक्स और टाइम कितना है तीन सेकंड, छः नहीं लेंगे ना, तीन लेंगे, आधा कर देंगे, तो यहाँ से आपका आंसर शायद वन जीरो थ्री एट आ जाएगा। ठीक है, तो ये आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, ध्वनि की प्रतिध्वनि किसे कहते हैं, तो ध्वनि का टकरा कर बार बार आवाज़ करना प्रतिध्वनि कहलाता है। नेक्स्ट है फसल उत्पादन में सुधार, तो सबसे पहले तो फसल की जो वैरायटी है, ठीक है, उसकी नस्ल का सुधार होना चाहिए, उसका उसके बाद उसके अंदर जो प्रोडक्शन हो रही है, पैदावार, उसको सुधार करना चाहिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा पैदावार की कोशिश करनी चाहिए। तीसरा है उसका संग्रहण, मैनेजमेंट, उसका संग्रहण अच्छी तरह से होना चाहिए। क्या फ़ायदा होगा इतनी मेहनत करके फसल उगाएंगे और उसका स्टोरेज जो है वो अच्छे से नहीं होगा, चूहे खा लेंगे तो फ़ायदा क्या होगा। तो यानी तीनों स्तर पे हमें प्रयास करने चाहिए, पहले तो बीज अच्छा हो, फिर उसकी पैदावार अच्छी हो और लास्ट में उसकी स्टोरेज अच्छी हो, तीनों तीनों स्तर पे काम करेंगे। नेक्स्ट है आणविक द्रव्यमान निकालना है बच्चों, बहुत आसान होता है आणविक द्रव्यमान निकालना। फॉर एग्जांपल एक का बता देती हूँ, एन ए सी एल है, सोडियम का आपको लिख देंगे यहाँ पे कितना है ट्वेंटी थ्री, क्लोरीन का लिख देंगे थर्टी फाइव पॉइंट फाइव, तो यहाँ से आप निकाल लेंगे। ठीक है, इनको जोड़ दीजिए आठ पाँच एक पाँच, ठीक है, ये इसका आंसर आ जाएगा एन ए सी एल का। इसी तरह सारे निकाल सकते हो, ऊपर दिया गया है द्रव्यमान आपको। नेक्स्ट है आपको बताना है कि निम्नलिखित तालिका में ए बी सी गलनांक का क्वथनांक का निरीक्षण करके कौन सा पदार्थ कमरे के तापमान पर ठोस अवस्था में, कमरे का तापमान मान लो तीस डिग्री है, मान लो, ठीक है, इतना तो होगा ही, तीस पच्चीस बीस कुछ भी मान लो, तो यहाँ पे ठोस अवस्था में कौन सा है, तो तीस डिग्री पे देखिए, तीस डिग्री पे ये तो गैस अवस्था में होगा, ए जो है किसमें होगा, गैस में होगा, बी जो है तीस डिग्री कहाँ रखेंगे, यहाँ रखेंगे, तो भाई ये जो है ढाई सौ पे तो गलना शुरू होगा, ढाई सौ से नीचे किसमें होगा, ये ठोस अवस्था में होगा, तो बी जो है वो क्या किस अवस्था में है, ठोस में है। अब तीस इसमें रख दीजिए, तीस यहाँ आएगा, तो माइनस बीस पे तो गलना शुरू हो गया, तीस पे तो ये किसमें होगा, द्रव अवस्था में होगा, तरल में होगा, तो सी जो है वो तरल अवस्था में होगा। ठीक है, तो ये आ जाएगा, तो ये आपका आंसर हो गया। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, अब इसके अंदर परमाणु संख्या बतानी है, परमाणु संख्या किसके बराबर होती है, प्रोटॉन की संख्या के, तो तेरह आ जाएगा, इलेक्ट्रॉन की संख्या भी तेरह हो जाएगी, न्यूट्रॉन की चौदह हो जाएगी, क्योंकि परमाणु द्रव्यमान की संख्या है सत्ताईस। तो सत्ताईस में से तेरह घटा दीजिए, चौदह आ गया। उसके बाद अगला है इसमें द्रव्यमान संख्या बतानी है। न्यूट्रॉन की संख्या भी चौदह है और परमाणु संख्या भी चौदह है। परमाणु संख्या चौदह है तो प्रोटॉन की चौदह है, प्रोटॉन की चौदह है, न्यूट्रॉन की चौदह है तो परमाणु का जो द्रव्यमान है वो अट्ठाईस है और इसका सिंबल क्या हो जाएगा, सिलिकॉन है ये। उसके बाद एक परमाणु संख्या है तो एक इलेक्ट्रॉन की संख्या हो जाएगी, एक प्रोटॉन की हो जाएगी, न्यूट्रॉन की भी एक होती है, एटम कौन सा है, हाइड्रोजन है। ठीक है भाई, ये हो गया। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर का है, स्पष्ट कीजिए रदरफोर्ड इस निष्कर्ष पर कैसे पहुंचे कि परमाणु के भीतर अधिकतर भाग खाली होता है। तो अधिकतर भाग खाली होता है कैसे पता चला, काफ़ी सारी जो रेज थी अल्फा पार्टिकल वो सारे आर पार निकल गए। नाभिक में केंद्रित है, एक टकरा के और एक जो है क्या हो गई, वापस आ गई, ये बता देना है बस। समस्थानिक समभारिक में अंतर बताना है। समस्थानिक कौन से होते हैं, जिनका एटॉमिक जो परमाणु क्रमांक है वो समान हो लेकिन परमाणु भार जो है वो अलग अलग हो। समभारिक कौन से होते हैं, जिनका जो परमाणु क्रमांक है वो क्या हो, अलग अलग हो लेकिन परमाणु भार जो है वो समान हो। अठारह चालीस बीस चालीस ये हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, किसी कोशिका में यदि गोल्जी उपकरण क्रियाशील नहीं है तो क्या प्रभाव पड़ेगा। यदि गोल्जी उपकरण क्रियाशील नहीं है तो प्रोटीन नहीं बनेंगे, प्रोटीन नहीं बनेंगे, लाइसोसोम, प्रोटीन की पैकिंग नहीं होगी और लाइसोसोम नहीं बनेंगे, ये हो जाएगा। कोशिका के आर ई आर और एस ई आर का अंग का पूरा नाम लिखिए। आर ई आर जो है क्या हो जाएगा, खुरदरी अंतर्द्रव्य जालिका और ये जो है चिकनी अंतर्द्रव्य जालिका। खुरदरी अंतर्द्रव्य जालिका से क्या बनता है बच्चों, प्रोटीन बनता है, क्योंकि उसके ऊपर खुरदरी क्यों है, राइबोसोम होता है। स्मूथ से क्या बनेगा, लिपिड बनेगा, वसा बनती है। क्या बनता है बच्चों, वसा। वसा का निर्माण होता है स्मूथ से। अगला देखिए, जब कुछ किशमिश को अल्प परासरण दाबी विलयन में डाला जाता है तो आकार बढ़ जाता है, बताइए। तो बच्चों यहाँ से कुछ बच्चे ना बड़े कंफ्यूज रहते हैं। अल्प परासरण, अल्प का मतलब क्या होता है, अल्प का मतलब होता है कम, ठीक है। तो ऐसी कोशिका जिसके अंदर पानी की कंसंट्रेशन, पानी की जो सांद्रता है वो कम है, ये मान लीजिए पानी इसके अंदर पानी कम है लेकिन पानी बाहर बड़ा ज़्यादा है, तो क्या होगा, पानी बाहर से अंदर आएगा तो और कोशिका फूल जाएगी। अल्प परासरण दाबी विलयन क्या होता है, जिसके अंदर पानी की कमी होती है, जिस कोशिका के अंदर अपने चारों तरफ की तुलना में पानी की कमी होती है उसे अल्प परासरण दाबी विलयन कहते हैं, याद कर लीजिए, ठीक है। और जो ये कोशिका झिल्ली होती है ना, इसके थ्रू केवल पानी आ जा सकता है, ऐसे नहीं है कि कुछ भी आ चला जाएगा, पानी को ये अलाउ कर देता है, इसीलिए पानी अंदर जाएगा। अगर आप इन किशमिश को अति परासरण में रखें तो क्या होगा, तो भाई अति परासरण में तो पानी अंदर बहुत ज़्यादा है, ठीक है, सॉल्यूट की कंसंट्रेशन कम है, यहाँ पे विलेय की कम है, विलयन की बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा है, बाहर कम हो जाएगी, बाहर कम है, बाहर कम है, तो क्या होगा, पानी अंदर से बाहर भाग जाएगा और जो कोशिका होगी उसके अंदर क्या होगा, जो है वो क्या हो जाएगा, वो श्रिंक कर जाएगी, श्रिंक। तो किशमिश यहाँ पे क्या कर जाएगी, किशमिश को अगर हम, किशमिश को अगर हम अति परासरण दाबी विलयन में डाल देंगे तो क्या होगा, तो यहाँ से आप देख लेंगे बच्चों, अल्पपरासरणी दाबी विलयन में जब आप रखोगे तो जो किशमिश है वो क्या हो जाएगी, फूल जाएगी, ठीक है। और अगर हम अब इन जो किशमिश है उसको अति परासरण दाबी में रखेंगे तो वो क्या हो जाएगी, दोबारा से उनका आकार छोटा हो जाएगा। उपरोक्त स्थिति में कोशिका भित्ति की क्या भूमिका है, तो वो जो है सेल का जो आकार है उसको बनाए रखता है। नेक्स्ट है, पृथ्वी पर गुरुत्वाकर्षण के कारण त्वरण का मान किस प्रकार भिन्न होता है? तो जो गुरुत्वाकर्षण के कारण त्वरण का मान जो है क्या होता है, अलग अलग हो जाता है अलग अलग जगह पर। जी और जी के बीच में अंतर लिख देंगे, आसान से क्वेश्चन है ये। उसके बाद ट्रक के टायर अधिक चौड़े होते हैं, कारण बताना है। तो ट्रक के टायर जो दबाव है वो क्या होता है, बल अपॉन में क्षेत्रफल, force pressure is equal to force upon area. Area कम होगा तो दाब ज़्यादा लगेगा, एरिया ज़्यादा होगा तो दाब कम लगेगा। तो ट्रक के टायर चौड़े होते हैं क्योंकि उसका एरिया ज़्यादा हो जाता है तो उनके ऊपर दाब फिर कम लगता है। इसी तरह काटने वाले औजारों की धार तेज़ होती है तो तेज़ की होती है ताकि प्रेशर जो है वो जो कम प्रेशर में ही वो काट दें, ठीक है, इसलिए एरिया कम हो जाता है तो प्रेशर ज़्यादा लगता है। लोहे की कील डूब जाती है लेकिन लकड़ी का गट्ठा तैरता है, लट्ठा तैरता है, उसका रीज़न यहाँ पे आप आर्किमिडीज प्रिंसिपल पे करेंगे, आर्किमिडीज वाला सिद्धांत यहाँ पर लगाएंगे, क्लियर। उत्प्लावन बल लगा देंगे, वो वाला पॉइंट लगेगा। कील का एक तरह चपटा और इस तरह नुकीला होता है, ये भी आप उसी से कर सकते हो। उसके बाद आइस स्केट्स का उपयोग कर बर्फ पर चलना आसान होता है, ठीक। नेक्स्ट देखिए खंड ड में, इसमें भी आपको बहुत ही आसान से क्वेश्चन दिए गए हैं, ये हमने पिछले सैम्पल पेपर में भी किया था, वहीं से आप इसका आंसर कर सकते हो, सेम दिया गया है। नेक्स्ट है तंत्रिका ऊतक की कार्यात्मक इकाई का नाम बताइए, तो तंत्रिका कोशिका। आवेग की दिशा या संकेत की दिशा क्या होती है, तो आवेग की दिशा संकेत की दिशा क्या होती है, इस तरह से आ जाएगा, ये इस तरह से। ये क्या है, these are the, ये ये जो है केंद्रक है, ये इसके आगे क्या होते हैं, these are the dendrites. तो दिशा क्या हो जाएगी, इसमें दिशा हो जाएगी यहाँ से जो भी हमारा सूचना है वो जाती है एक्सोन के थ्रू और नर्व एंडिंग्स यानी जो तो कोशिका का अंतिम सिरा होता है वहाँ तक। तो डेंड्राइट से एक्सोन से होते हुए तंत्रिका के अंतिम सिरे तक। नामांकित चित्र बनाइए, तो चित्र आप बना सकते हो, बहुत अच्छा आपकी बुक में दिया गया है। कहाँ पाए जाते हैं, तो मस्तिष्क में स्पाइनल कॉर्ड और जो हमारी नर्व होती हैं, कोशिकाएं होती हैं, तंत्रिका कोशिकाएं, उनमें ये तंत्रिका ऊतक पाए जाते हैं। अब यहाँ पे देखिए, इसमें आपको डायग्राम दिया गया है और पूछा गया है कि वस्तु की स्थितिज ऊर्जा के बारे में बताइए, परिभाषित कीजिए, परिभाषा लिखनी है। दिए गए चित्र में वस्तु की स्थिति ए से बी तक पहुंचाया गया है, किस पथ में वस्तु की स्थिति ऊर्जा अधिक होगी? तो बच्चों इसके अंदर दोनों में ही स्थितिज ऊर्जा समान रहेगी। क्यों रहेगी? क्योंकि मास दो किलोग्राम है, मास समान है और हाइट जो है वो दोनों की समान है। हम किस पाथ से गए हैं वो डिपेंड नहीं करता है, हम जो सीधी ऊर्जा है हमारी वो इनिशियल और फाइनल पोजीशन पे डिपेंड करती है। तो पाथ वन पाथ टू का कोई मैटर नहीं करता, बस हाइट समान है तो एम एम जी एच जो है, एम जी एच यानी हाइट समान है, मास समान है, तो पोटेंशियल एनर्जी यानी स्थितिज ऊर्जा बराबर रहेगी। अगला है कि दिए गए चित्र में बी वस्तु पर स्थितिज ऊर्जा परिकलित कीजिए। तो M G H, M G H, M कितना है, दो किलोग्राम, जी दस ले लेते हैं, हाइट दो, हाइट तीन मीटर दी हुई है, हाइट तीन मीटर है, तो यहाँ से आपका साठ जो है आंसर आ जाएगा। ठीक है, उसके बाद अगला देखिए, क्या हम चित्र में दिखाई गई वस्तु की स्थिति ऊर्जा को बढ़ा सकते हैं? तो बिल्कुल बढ़ा सकते हैं, अगर हम इसकी हाइट को बढ़ा दें, देखिए मास को तो हम नहीं बढ़ा सकते, यहाँ पे हम उसकी हाइट को बढ़ा सकते हैं। ठीक है, मास को, क्योंकि इसने कहा है कि उसी सेम वस्तु के लिए, तो मास यही रहेगा, हाइट बढ़ेगी तो जो हमारी स्थिति ऊर्जा है वो भी बढ़ जाएगी। तो इस तरह से हम उसकी स्थिति ऊर्जा को बढ़ा सकते हैं। ये आपका हो गया complete sample paper. I hope बेटा आपको सारे क्वेश्चंस क्लियर हैं और अपने आप से इसको ज़रूर सारे क्वेश्चंस को एक बार जो है ज़रूर पढ़ के जाइएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि डीओई की तरफ से दिया गया सैम्पल पेपर होते हैं ना, तो इसमें कुछ क्वेश्चंस आपके कवर होते हैं, तो ये जो है कंप्लीट कर लीजिएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Best of luck for your exam.